नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने संस्थान TargetOn में। सभी लोग जो प्रैक्टिस का क्रम चल रहा है उसी क्रम में आज हम लोग राष्ट्रपति पर चर्चा करेंगे। अब तक हमने, अब तक हमने आपके साथ राज्य के नीति निदेशक तत्व, इसके पहले हम सारा देख चुके हैं। राज्य के नीति निदेशक तत्व, directive principles of state policy भाग चार। फिर हमने देखा मूल कर्तव्य, जिसको आप कहते हैं फंडामेंटल ड्यूटीज। हमने ये भाग चार, भाग चार का देख लिया है। आज इसी के आगे की श्रृंखला में हम लोग जो प्रैक्टिस करेंगे वो क्या होगा, वो होगा भाग पाँच भारत का राष्ट्रपति से। बात हुई थी कि आपके सारे क्वेश्चन के साथ साथ आपका एक बार रिवीजन चले, रिकॉलिंग चले, उस पर हम लोगों ने चर्चा किया है। और अब तक आपने देखा होगा, चाहे वो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा हो, चाहे वो सिटीजनशिप रहा हो, चाहे वो स्टेट एंड यूनियन टेरिटोरीज रहा हो, या फंडामेंटल ड्यूटीज रहा हो, फंडामेंटल राइट्स रहा हो, directive principles of state policy रहा हो, हमने क्वेश्चन के पैटर्न लिया तो हमने वही डिसाइड कर लिया था। जब क्वेश्चन के पैटर्न लिए थे तो हमने वही डिसाइड कर लिया था कि अब हम रिवीजन करा के, एक बार रिकॉलिंग करा के आप लोगों को एग्जाम के लिए और मजबूत करेंगे। इसी कड़ी में आ जाइए, आज शुरू करेंगे भाग पाँच भारत के राष्ट्रपति के बारे में। भाग पाँच भारत के राष्ट्रपति के बारे में। चलिए भाई, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। क्वेश्चन है आपका, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? कथन कहता है भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से भिन्न है। भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से भिन्न है। कारण कहता है भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलता है। भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलता है। चलिए भाग पांच की बात करें। अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक में संघ की कार्यपालिका के बारे में वर्णन किया गया है। भाग पांच अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक में संघ की कार्यपालिका के बारे में वर्णन किया गया है। संघ की कार्यपालिका क्या कहती है? संघ की कार्यपालिका कहती है राष्ट्रपति के बारे में, उपराष्ट्रपति के बारे में, आपके महान्यायवादी के बारे में। ये क्या है? ये कार्यपालक पद होता है, ये कार्यपालक पद होता है। हालाँकि राज्य का राज्यपाल भी कार्यपालक पद होता है, लेकिन वो भाग पांच में नहीं है। तो भाग पांच अगर हम देखेंगे तो कार्यपालक की भूमिका के में हमें कौन-कौन दिखेगा? तो हमें भले ही अनुच्छेद चौहत्तर मंत्री परिषद दिखेगी, प्रत्येक मंत्री भी विधायिका के सदस्य हैं, लेकिन वो कार्यपालक की भूमिका में दिखेंगे। और इसके अतिरिक्त राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और महान्यायवादी भी हमें किस भूमिका में दिखेंगे? कार्यपालक की भूमिका में दिखेंगे। अनुच्छेद बावन कहता है भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से भिन्न है, है ना। चलिए भाई, अब इसी को आगे देख लिया जाए। अनुच्छेद बावन कहता है भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद बावन ने सिंपल बात कही कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अब हमारे आपके व्याख्या का विषय, हमारे आपके नॉलेज का विषय, मान लीजिए केवल यही एक लाइन दे दे और कह दे आयोग कि इस पर कुछ टिप्पणी लिखिए, तब क्या लिखेंगे? ये हमारे आपके नॉलेज का विषय होगा। कहता है भारत का एक राष्ट्रपति होगा जो संवैधानिक प्रमुख होगा, जो भारत का राष्ट्राध्यक्ष कहलाएगा, जो भारत का राष्ट्राध्यक्ष कहलाएगा, भारत का राष्ट्राध्यक्ष कहलाता है। अब बात करते हैं हम, ऐसा भारत का राष्ट्राध्यक्ष क्या है? कहा गया भैया ये वैधानिक प्रमुख नहीं है। भारत का राष्ट्रपति वैधानिक प्रमुख है, मतलब वास्तविक और वैधानिक दो शब्दों को मुझे समझाना है। वैधानिक प्रमुख है, वास्तविक प्रमुख नहीं। अब आप कहेंगे मैम ये क्या है? वैधानिक प्रमुख है, वास्तविक प्रमुख नहीं है। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन बस इतना कहता है। हम कहते हैं जो संवैधानिक प्रमुख है, जो भारत का राष्ट्राध्यक्ष कहलाता है, यह भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है। यह भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है। चूंकि विश्व में, चूंकि विश्व में सबसे पहली बार लिखित संविधान के माध्यम से राष्ट्रपति के पद को इतना सशक्त बनाया है अमेरिका ने, इसलिए अमेरिका का जो राष्ट्रपति होता है वह विश्व का प्रथम नागरिक कहलाता है। क्या कहलाता है? अमेरिका का राष्ट्रपति विश्व का प्रथम नागरिक कहलाता है और भारत का राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है।
भारत सरकार के सारे कार्य इसी राष्ट्रपति के नाम से होते हैं। भारत सरकार के जितने कार्य विदेशों में होंगे, युद्ध होंगी, संधियाँ होंगी, विदेशों में राजनयिकों की नियुक्ति होगी, विदेशों से आए हुए राजनयिकों को उनके दूतावासों में नियुक्ति दी जाएगी, ये सारे कार्य राष्ट्रपति के नाम से किए जाएँगे। तो इसका मतलब ये वैधानिक प्रमुख है। लेकिन इस कार्य को करने की वास्तविक शक्ति किसके किसके पास समाहित है? कहा गया अनुच्छेद चौहत्तर के पास। वैधानिक प्रमुख का मतलब होता है अनुच्छेद तिरपन, कार्यपालिका का प्रमुख, इसके बिना कुछ नहीं होगा। लेकिन वास्तव में ये एक जगह इसकी शक्ति सीमित हो जाती है मंत्री परिषद, जब कहा जाता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा अनुच्छेद बावन, लेकिन अनुच्छेद तिरपन कहता है संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियाँ ऐसे राष्ट्रपति में निहित होंगी, मगर ये राष्ट्रपति इन शक्तियों का प्रयोग किसके माध्यम से करेगा? मंत्री परिषद के माध्यम से करेगा। और मंत्री परिषद का प्रमुख कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, जो भारत सरकार का लोकप्रिय नेता होता है, यही वास्तविक प्रमुख होता है, यही वास्तविक प्रमुख होता है। इसलिए कहा जाता है कि भारत का राष्ट्रपति वैधानिक प्रमुख तो हो सकता है, किंतु वास्तविक प्रमुख नहीं हो सकता। भारत में ऐसे राष्ट्रपति का पद, भारत में ऐसे राष्ट्रपति का पद ब्रिटिश सम्राट से लिया गया। कहाँ से लिया गया? ब्रिटिश से लिया गया, अगर कभी पूछा जाए। किंतु इसका नामकरण किसका? राष्ट्रपति का, प्लस इसकी शक्तियाँ कार्य करने के तरीके कहाँ से लिए गए? अमेरिका के संविधान से लिया गया। यही नहीं, इतना ही नहीं, राष्ट्रपति अगर अपने पद ग्रहण की तारीख से पाँच वर्ष तक अपने पद पर बना रहता है तो वह तब तक अपने पद पर बना रहेगा जब तक कि उसका उत्तराधिकारी ना आ जाए। किंतु इसके पूर्व भी वह चाहे तो स्वेच्छा से अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करके अपने पद से मुक्त हो सकता है। किंतु अगर ऐसा राष्ट्रपति जिसका कार्यकाल पूरा नहीं हुआ, इसने स्वेच्छा से उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र नहीं दिया, तब इसे अगर इसके पद से हटाना हो तो एक कंडीशन बनती है महाभियोग। ऐसी कंडीशन जो महाभियोग बनती है ये भी अमेरिका से लिया गया अनुच्छेद इकसठ। तो भारत के संविधान में राष्ट्रपति का पद तो ब्रिटिश सम्राट से लिया गया, किंतु इसके समान नहीं है। कैसी समानता नहीं, ये भी समझिए। भारत का राष्ट्रपति वंशानुगत नहीं है।
भारत का राष्ट्रपति जन्म लेते ही राजा नहीं बनेगा, जन्म लेते ही राष्ट्रपति नहीं बनेगा। भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होता है, इसीलिए भारत अपने को गणराज्य कहता है, गणतंत्र कहता है। और भारत के संविधान की उद्देशिका कहती है, हम भारत के लोग अपने भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए। गणराज्य क्या होता है? जिसका राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होता है, आनुवांशिक नहीं, वही गणराज्य है। और भारत ने अपने राष्ट्राध्यक्ष को निर्वाचित किया है। तो ये कहाँ से लिया गया? ब्रिटिश सम्राट से लिया गया। नामकरण शक्तियां यहाँ से, मगर उसके समान नहीं है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है? भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से भिन्न है, बिल्कुल भिन्न है, सही है। भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलता है, नाम रख देने से, नाम रख देने से, शक्तियों का तरीका बना देने से क्या ऐसा है? कहता नहीं। ए तो सही है परंतु आर गलत है। ए सही है परंतु आर गलत है। ये क्या है? ये भारत के राष्ट्रपति की जो व्याख्या है बिल्कुल सही है। अमेरिका के राष्ट्रपति से नामकरण शक्तियों का तरीका लिया गया, मगर मिलता जुलता तो ब्रिटिश सम्राट से होगा ना, क्योंकि वहीं से ये पद लिया गया है। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारत के राष्ट्रपतियों में कौन दार्शनिक राजा अथवा दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? निम्नलिखित भारत के राष्ट्रपतियों में ऐसा कौन सा राष्ट्रपति है जो दार्शनिक राजा या दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? बड़े ही प्रमुख चिंतक थे। डॉक्टर राधा कृष्णन एक राजनीतिक चिंतक थे, बड़े महत्वपूर्ण चिंतक थे। ये राजनीतिक के तत्व को समझते थे, राजनीतिक के आधार को समझते थे, इसलिए इन्हें दार्शनिक शासक या दार्शनिक राजा कहा गया। संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है। कथन कारण के सवाल हैं। मैंने कहा था आपसे जिस प्रकार के सवाल बन सकते हैं सारे सवाल हम लेकर आएंगे। संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है। राष्ट्रपति की शक्तियों की कोई सीमा नहीं है। कथन है संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है। कारण कहता है राष्ट्रपति की शक्तियों की कोई सीमा नहीं है। चलिए देखा जाए, अनुच्छेद बावन मैंने क्लियर ही किया है अभी अभी सारा बताया। अब बात करते हैं अनुच्छेद तिरपन। तिरपन इतना इंपॉर्टेंट है जो वास्तव में राष्ट्रपति की स्थिति बता देता है, राष्ट्रपति की स्थिति बता देता है। कैसे? तिरपन का खंड एक कहता है संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियां संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियाँ राष्ट्रपति में समाहित तो होती। संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियाँ राष्ट्रपति में समाहित होती हैं। यही तिरपन खंड एक, लेकिन एक लाइन कहता है, किंतु इसका प्रयोग वह कौन भारत का राष्ट्रपति अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करेगा। इसमें दो बातें हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इस फैक्ट को समझिएगा। कह संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है और फिर कारण कहता है राष्ट्रपति की शक्तियों की कोई सीमा नहीं है। क्यों? क्योंकि भैया ये मुखिया है भारत का, सर्वे सर्वा है भारत का। अनुच्छेद तिरपन खंड एक कहता है भैया मैं आपकी डाउट को, मैं आपके निराकरण को, समस्या को मैं खत्म करता हूँ, मैं निराकरण कर देता हूँ संविधान के द्वारा आपकी समस्या को। कैसे करता हूँ? कहता बावन तो तुमने पढ़ लिया, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, तिरपन खंड एक पहले पढ़ो। कहता क्या है? संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित होंगी, किंतु इसका प्रयोग वह या तो स्वयं, या तो स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करेगा। तो राष्ट्रपति स्वविवेक से कुछ ही कार्य करता है जब वो जेबी वीटो का प्रयोग कर दे। किसका प्रयोग कर दे? जेबी वीटो का प्रयोग कर दे। फिर वो किसका प्रयोग कर दे? फिर वह पुनर्विचार का प्रयोग कर दे जो उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा मिला है, इसका प्रयोग कर दे। तो ये तो रेयर बातें हुई, लेकिन सारी बातों के लिए कहा गया कि भैया आपको अधीनस्थ अधिकारियों की राय मानना होगा। भले ही आपातकाल की शक्ति भारत के राष्ट्रपति की अपनी शक्ति है, लेकिन तीन सौ बावन जब तक मंत्रिमंडल लिखित ना दे वो नहीं यूज कर सकता। प्रधानमंत्री की नियुक्ति करना है तो भी बहुमत दल का नेता देखेगा, और अदृश्य मंत्री परिषद, अदृश्य मंत्री परिषद वहाँ खड़ी होकर भी उसको राय दे रही है। मंत्री परिषद की नियुक्ति करेगा तो प्रधानमंत्री की राय लेगा। तो इसका मतलब भले ही भारत का राष्ट्रपति संघ की कार्यपालिका का प्रमुख है, किंतु वह अकेले सर्वे सर्वा नहीं है। सर्वे सर्वा वास्तविक सरकार, सरकार का प्रमुख मंत्री परिषद है, और उसको हर बार मंत्री परिषद की राय से ही क्या करना होगा? कार्य करना होगा। तो संघीय कार्यपालिका का प्रमुख भारत का राष्ट्रपति होता है, कथन तो सही है। कारण राष्ट्रपति की शक्तियों की कोई सीमा नहीं है। क्यों नहीं है भैया? जब तिरपन ने कहा है खंड एक ने कि तुम जब जब मुझे पढ़ना चौहत्तर पढ़ लेना, क्यों? क्योंकि बिना मंत्री परिषद के एक कदम आगे नहीं बढ़ सकता। तब क्या है? ए सही है किंतु आर गलत है, ए सही है किंतु आर गलत है।
श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल कार्यकाल का क्रम क्या है? क्या कह रहा है? इनके कार्यकाल का क्रम बता दीजिए क्या है। दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, आपको ये समझना होगा। तो अब थोड़ा सा क्रम ज़रूर याद रखेंगे। क्रम याद करने का एक फ़ायदा होता है, कभी भी किसी भी क्रम से उठा के सवाल पूछ ले। एग्ज़ाम का पैटर्न बदल रहा है, क्वेश्चन का तरीका बदल रहा है, इसलिए आप भी अपने को बदलेंगे। दसवां, ग्यारहवां, बारहवां, तेरहवां, इन सबको ध्यान देना है। दसवां के आर नारायणन है। कौन है? के आर नारायणन. ग्यारहवां एपीजे अब्दुल कलाम है। मिसाइल मैन, यही संज्ञा इन्हें मिली है मिसाइल मैन की। बारहवां है प्रतिभा पाटिल जी। अगर मैं यही क्रम लिख दूँ, वास्तव में अगर मैं यही क्रम लिख दूँ तो क्या क्रम गलत हो जाएगा? रामनाथ कोविंद जी को यहाँ लिख दूँ, वर्तमान द्रौपदी मुर्मू जी लिखा जा सकता है, क्रम याद किया जा सकता। पहले चले जाइएगा, दूसरे नंबर पे चले जाइएगा, तीसरे नंबर पे चले जाइएगा, चौथे नंबर पे चले जाइएगा। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। एक हम फिर एक क्वेश्चन ऐसा ही बना के आपके पास लाएँगे ताकि वो क्रम याद करवा दें, इधर ये क्रम याद करवा दें और आपका तैयार हो जाए। ये भारत का राष्ट्रपति दो पार्ट में लेंगे तो कुछ क्वेश्चन वहाँ रख देंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, तब आपको समझ में आ जाएगा कि क्या कहानी है। तो आंसर क्या है? सी है बारहवां। फिफ्थ की ओर चलिए। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में, संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत संघ की कार्यपालिकी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित हैं? अब तो क्रम से पढ़ना होगा, अब तो क्रम से पढ़ना होगा। अगर क्रम टूट गया तब हमारे हाथ से चला गया। इसका मतलब ये क्या था आपके लिए? इसका मतलब ये था कि अब आप तैयार हो जाइए। इक्यावन मैंने पढ़ाया है आपको डीपीएसपी, भाग चार है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन है, भाग चार है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन है। इक्यावन कहता है, अंतर्राष्ट्रीय संधि अंतर्राष्ट्रीय संधि और शांति का या अंतर्राष्ट्रीय विधियों के पालन का कर्तव्य किसका कर्तव्य होगा? राज्य का, और राज्य को इसे मानना चाहिए। तो इक्यावन तो याद कर लीजिए, ये था। पचास था कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथककरण, मैंने बताया ही था। चलिए भाई, अनुच्छेद बावन अभी अभी हमने पढ़ा था, भारत का एक राष्ट्रपति होगा। मुझे लगता नहीं कि इसको व्याख्या करने की ज़रूरत है, अभी अभी मैंने व्याख्या किया है। तिरपन का खंड एक हमने पढ़ा था, संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियाँ राष्ट्रपति में समाहित होंगी, किंतु इसका प्रयोग वह या तो स्वयं करेगा या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करेगा। तिरपन खंड दो कहता है, राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च समादेशक होता है, कमांडर होता है, इसलिए नियुक्ति करना, प्रमोशन करना, संधि करना, युद्ध करना सब राष्ट्रपति के द्वारा निहित होता है। ठीक उसी तरीके से अनुच्छेद तिरपन खंड दो कैसा है, ठीक उसी तरीके से जब सत्रह सौ छियासी का अधिनियम आया था और एक आया था बहुत बड़ा गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस, स्थायी बंदोबस्त का जन्मदाता। जब वो आया था तो उसने कहा मुझे वीटो का अधिकार चाहिए। उसने कहा मैं तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर बन के जाऊँगा तभी मैं जाऊँगा। तो सत्रह सौ छियासी की जो प्रक्रिया थी वो यहाँ आपको दिखती है तिरपन खंड दो में। तो आंसर क्या था? तिरपन था। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की बात करें, अनुच्छेद चौवन क्या कहता है? अनुच्छेद चौवन कहता है कि भैया इतना जान लो कि जब कभी भारत के राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, भारत के राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का निर्वाचन होगा, तो ऐसे निर्वाचन के लिए आवश्यक होगा एक निर्वाचक मंडल का होना। आवश्यक होगा एक निर्वाचक मंडल का होना। जिस प्रकार बिना संविधान सभा के संविधान का निर्माण नहीं हो सकता, उसी प्रकार बिना निर्वाचक मंडल के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का निर्वाचन हो नहीं सकता। तो ये क्या है? जरूरी है निर्वाचक मंडल का बनना। ऐसे निर्वाचक मंडल में कौन-कौन शामिल होंगे? तो कहता है संसद के दोनों सदनों, संसद के दोनों सदनों कौन? लोकसभा, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। लोकसभा, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य अर्थात लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। फिर फिर कहता है दूसरा होगा राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। राज्यों के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। संसद के दोनों सदनों, लोकसभा, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। तीसरा कहा गया कि भैया मैंने एक संशोधन किया है, सत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, जिसमें मैं कहता हूं कि दिल्ली और पुडुचेरी ये दो ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं। दिल्ली और पुडुचेरी दो ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनमें अपनी विधानसभा है, जिनकी अपनी विधानसभा है। तो ऐसे दिल्ली और पुडुचेरी के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भी राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होंगे। निर्वाचित सदस्य भी राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल होंगे। किसी भी परिस्थिति में, किसी भी स्थिति में एक चीज जान लीजिएगा, संसद के दोनों सदनों के मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होंगे, राज्यों के विधानसभाओं के मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होंगे, दिल्ली पुडुचेरी के विधानसभा के मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होंगे। फिर इसके अतिरिक्त कौन शामिल नहीं होगा? राज्यों की विधान परिषदें ना तो निर्वाचित शामिल होती हैं ना मनोनीत शामिल होती हैं। ये क्या है? ये राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल है, पक्का है, एक क्वेश्चन बनेगा। अब सवाल ये कि मान लीजिए इनमें से कोई एक उस समय सत्र में ना हो, उस समय इस स्थिति में ना हो, निर्वाचक मंडल में ये लोग सत्र में नहीं है, इसका मतलब अनुपस्थित है, तो क्या इनके अनुपस्थित के आधार पर राष्ट्रपति का निर्वाचन रोका जाएगा? कहा गया बिल्कुल नहीं। राष्ट्रपति का निर्वाचन किसी भी आधार पर कोई एक नहीं होगा तो भी होगा, केवल कोई एक सदन में है तो भी होगा, राष्ट्रपति का निर्वाचन टाला नहीं जा सकता। किंतु शर्त यही है, चौवन कहता है कि राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का जब जब निर्वाचन होगा तब तब निर्वाचक मंडल का बनना अनिवार्य है। तो ये क्या था? इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन हमने पढ़ लिया, लेकिन वास्तव में आंसर था तिरपन। संघ की कार्यपालिकी शक्तियां राष्ट्रपति में निहित है।
नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक कथन है, दूसरा कारण है। नीचे दिए गए हैं कूट, सही उत्तर आपको चुनना है। कथन कहता है, रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति में निहित है, ये पद राष्ट्रपति में है। कारण कहता है, प्रधान सेनापति की हैसियत से, प्रधान सेनापति की हैसियत से राष्ट्रपति की शक्तियाँ विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र हैं। क्वेश्चन सिक्स, अभी अभी हमने, अभी अभी हमने व्याख्या देखा है। रक्षा बलों का सर्वोच्च समादेशक होता है तिरपन खंड दो ने। तो भैया भले ही रक्षा बलों का सर्वोच्च समादेशक है, किंतु विधायी शक्तियों से मुक्त है ऐसे नहीं कहा जा सकता। क्यों? विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि तिरपन का खंड एक इसे नियंत्रण में बता चुका है। बिना चौहत्तर के राष्ट्रपति कोई कदम आगे नहीं बढ़ा सकता, अर्थात राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रमुख भारत का प्रधानमंत्री होगा। ये आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है, इसलिए ए तो सही है परंतु आर गलत है, कारण गलत है। विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र नहीं है बल्कि उसके अधीन रहकर कार्य करना है। भारत के निम्न मुख्य न्यायाधीशों में से किस एक ने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया? इसका मतलब कार्यवाहक रहा होगा। इसका मतलब ऐसी कोई स्थिति बनी होगी कि राष्ट्रपति नहीं रहे होंगे और किसी एक ने इसमें से कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया होगा। Justice M C Mahajan, justice M Hidayatullah, justice P N Bhagwati, justice B K Mukherjee. बताइए। ऐसा था कि डॉक्टर जाकिर हुसैन भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे, भारत के तीसरे राष्ट्रपति थे। और मैंने आपको बताया भी है, आपने पढ़ा भी है कि राष्ट्रपति का पद कैसे रिक्त हो सकता है, या तो महाभियोग लग जाए या स्वतः त्यागपत्र दे दे, अथवा मृत्यु या आकस्मिक कोई घटना घट जाए तब क्या होगा, तब राष्ट्रपति का पद रिक्त होगा। हुआ यही कि जाकिर हुसैन जी का आकस्मिक निधन हुआ।
आकस्मिक निधन हुआ, इसलिए इस समय 20 जुलाई 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से 25 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर तक जस्टिस एम हिदायतुल्ला ने कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया है। कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया है। तो ये सब कुछ क्वेश्चन है जो आपसे पूछे जा सकते हैं और मुझे लगता है ये आपका तैयार होना चाहिए, ये आप लोगों का तैयार होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में उपस्थित हुए थे जब सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति के निर्वाचन विवाद की सुनवाई कर रहा था? निर्वाचक मंडल हमने पढ़ा है, अब विवाद की भी कंडीशन देख लें। चलिए, अनुच्छेद चौवन निर्वाचक मंडल बताता है, हमने पढ़ा भी, अनुच्छेद चौवन निर्वाचक मंडल बताता है। अनुच्छेद पचपन निर्वाचन का तरीका बताता है, किस रीति से निर्वाचन होगा। चौवन ने निर्वाचक मंडल बना के कह दिया भैया सारे निर्वाचक मंडल शामिल हैं, सब उपस्थित हैं, आप निर्वाचन करा लीजिए। तो अनुच्छेद पचपन का था ठीक है निर्वाचक मंडल वहां है, तरीका तो मुझे देखना होगा, अप्रत्यक्ष लाए कि एकल संक्रमणी लाए कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली लाए, ये तो मेरा होगा, तो ये तरीका बताता है। छप्पन कहता है कि भैया इनकी पदावधि कितनी होगी ये मैं बताऊंगा, पद ग्रहण की तारीख से पांच वर्ष तक। तो अनुच्छेद सत्तावन कहता है कोई बात नहीं, अगर आपके यहाँ ये रिटायर्ड हो गए तो मेरे यहाँ इनको पुनर्नियुक्ति मैं दे दूंगा, मेरे यहाँ मैं इनको पुनर्नियुक्ति दे दूंगा। अट्ठावन कहता है इनकी योग्यता देख लेना, अट्ठावन कहता है इनकी योग्यता देख लेना। चलिए भाई, कहा गया कि राष्ट्रपति का निर्वाचन हो गया, निर्वाचक मंडल बन गए, निर्वाचन का तरीका ले लिया गया पचपन द्वारा और चौवन द्वारा राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल बन गया, निर्वाचन हो गया, एक व्यक्ति ए था जो चुन लिया गया प्रेसिडेंट। तो भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचक मंडल की आवश्यकता है। जब निर्वाचन हो गया तो पता चला कि ए ने एक बात छिपाई थी, वो तीस वर्ष का था। जब वो चुनाव लड़ा था तीस वर्ष का था, अर्थात योग्यता फुलफिल नहीं कर रहा था, और इसने झूठ बोला। लेकिन ए ने क्या किया था, दो वर्ष तक कार्य कर लिया था। अब विवाद हुआ, तो लोग भागे भागे गए राज्य के पास, कहे देखो उच्च न्यायालय के पास गए, उच्च न्यायालय से कहे देखो राष्ट्रपति महोदय ने क्या किया है, ऐसी ऐसी बात है, इन्होंने झूठ बोला है, योग्यता नहीं है, इसलिए पद क्या होगा, विवादित होगा। राज्य ने हाथ खड़ा कर दिया, कहे भैया एक चीज समझो, ये संघ के कार्यपालक हैं, ये संघ के कार्यपालक हैं, आप सीधे उच्चतम न्यायालय चले जाओ। क्यों? क्योंकि इनके लिए अनुच्छेद इकहत्तर है। अनुच्छेद इकहत्तर ने कहा है चाहे राष्ट्रपति का मामला हो प्रेसिडेंट, चाहे वाइस प्रेसिडेंट उपराष्ट्रपति के मामला हो, कौन सा मामला, इनके चुनाव से संबंधित विवाद हो। अगर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कोई विवाद है तो वो सीधे और सीधे कहाँ भाग कर आएँगे आप? आप भाग कर आएँगे सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट। और सुप्रीम कोर्ट जो निर्णय देगा वही अंतिम विनिश्चय और मान्य निर्णय होगा। लेकिन ए दो वर्ष जो कार्य किया था वो कार्य वैध रहेगा, लीगल रहेगा, केवल इलीगल रहेगा ए। क्यों? क्योंकि तिरपन खंड एक कहता है कि राष्ट्रपति जब भी कोई कार्य करेगा वह अपने अधीनस्थ अधिकारी मंत्रिपरिषद की सलाह पर करेगा। तो इन्होंने अकेले तो कोई कार्य किया नहीं है, और मंत्रिपरिषद तो लीगल थी, उसने सही राय दिया होगा, तो कार्य वैध हो जाएगा, व्यक्ति अवैध हो जाएगा। ऐसे व्यक्ति कौन थे? वी वी गिरी थे। ऐसे व्यक्ति कौन थे? वी वी गिरी थे। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके द्वारा आहूत की जाती है? कौन बताएगा? अब हमको व्याख्या देखनी होगी। क्या करना होगा? व्याख्या देखनी होगी। कहते क्या है कि जब नई निर्वाचित होती है लोकसभा, नई गठित लोकसभा, निर्वाचित होके नई नई आई है लोकसभा, तब या प्रत्येक वर्ष के आरंभ पर जब लोकसभा का सत्र शुरू हुआ, तब राष्ट्रपति इन्हें अनुच्छेद छियासी के तहत संबोधित करके बुलाता है कि भैया संबोधन यानी एड्रेस के लिए बुलाता है, बताता है कि महोदय आपने जो मान लीजिए पुरानी थी तो प्रत्येक नए वर्ष पे आ रहे तो उनको बताता है कि आपने जो पिछला कार्य किया था उस कार्य में ये ये ठीक था, ये ये कमी थी, अब इसको आगे देख लीजिएगा। जो नई लोकसभा आती है उसको उसके कार्य निर्धारित करता है, उसको कार्यक्रम बताता है कि आपको किस किस प्रकार से कार्य करना है, पिछली सरकार ने कौन सी नीति नीति निदेशक तत्वों का पालन किया था, आपको क्या करना है। कौन बताता है? राष्ट्रपति बताता है। कब बुलाता है संयुक्त अधिवेशन? जब नई लोकसभा गठित होती है अथवा चुनाव होने के बाद प्रथम जब सत्र आरंभ होता है अथवा प्रत्येक वर्ष के जब सत्र की शुरुआत होती है तब। लेकिन इसके अतिरिक्त क्या होता है? कह रहा लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक, अधिवेशन शब्द नहीं है, संयुक्त बैठक। कहा गया अनुच्छेद 108 कहता है। 108 कहता है, जब कभी लोकसभा और राज्यसभा में कोई विधेयक पारित होना था, उस विधेयक को लेकर दोनों सदनों में विवाद हो गया, गतिरोध हो गया, तब राष्ट्रपति उस विवाद को, उस गतिरोध को खत्म करके उस विधेयक को पारित कराने के लिए, उस विधेयक को पारित कराने के लिए संयुक्त बैठक आहूत करता है, यानी संयुक्त बैठक बुलाता है। संयुक्त बैठक साधारण बहुमत से पारित होता है। संयुक्त बैठक की प्रक्रिया है कि इसमें साधारण बहुमत आता है। चूँकि लोकसभा ज़्यादा संख्या लिए हुए है, इसलिए जब जब संयुक्त बैठक आता है ना, तब तब राज्यसभा घबरा जाती है, क्योंकि उसको पता चल जाता है कि राष्ट्रपति महोदय इसीलिए बुलाए हैं कि ये विधेयक पारित होना आवश्यक है, ये विधेयक पारित होना आवश्यक है और लोकसभा ज़्यादा संख्या लेने के कारण जीत जाएगी। तो अक्सर संयुक्त बैठक में लोकसभा को फायदा होता है। और राष्ट्रपति क्यों बुलाता है? कोई विधेयक अत्यंत आवश्यक था, उसका पारित होना आवश्यक था और दोनों गतिरोध विवाद कर लिए तो राष्ट्रपति बुलाता है कि ताकि मेरे द्वारा ये विरोध समाप्त हो, प्रस्ताव पारित हो। ऐसे संयुक्त बैठक के अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो ऐसे संयुक्त बैठक के अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा का स्पीकर करता है। अगर लोकसभा स्पीकर नहीं है तब तो कहते हैं डिप्टी स्पीकर करेगा, अर्थात उपाध्यक्ष करेगा। लेकिन अगर अध्यक्ष उपाध्यक्ष दोनों अनुपस्थित है तब तब राज्यसभा का उपसभापति, वाइस चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन कर सकता है, लेकिन चेयरमैन नहीं करेगा। राज्यसभा का जो सभापति होता है वो नहीं करेगा, उपसभापति कर सकता है। ये तीनों नहीं है, कौन? लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा उपाध्यक्ष, राज्यसभा का उपसभापति नहीं है तब तब राष्ट्रपति और सदन जिसको मिलकर मनोनीत कर दे, कोई वरिष्ठ सदस्य वो कर देगा, लेकिन किसी कीमत पे राज्यसभा का सभापति नहीं करेगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी बिल पर अपनी स्वीकृति रोक सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ढेर सारे क्वेश्चन और ढेर सारे क्वेश्चन आपके लिए उतने ही इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद तिरसठ की ओर चले आइए। भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा, ऐसा उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा। देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक कहलाता है, देश का दूसरा सर्वोच्च पद होता है, देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक, देश का दूसरा सर्वोच्च पद होता है। ऐसे उपराष्ट्रपति का पद भारत में अमेरिका के संविधान से लिया गया है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है। 108 अभी आपने पढ़ा था, संयुक्त अधिवेशन है।
108 अभी आपने पढ़ा था, संयुक्त अधिवेशन है। 109 धन विधेयक केवल और केवल लोकसभा में पारित होगा, राज्यसभा में नहीं। मतलब लोकसभा में सर्वप्रथम लाया जाएगा, राज्यसभा में नहीं। राज्यसभा के पास धन विधेयक से संबंधित मामलों में ज़्यादा शक्तियाँ नहीं होती, वो ज़्यादा से ज़्यादा इसे चौदह दिन रोक सकता है, किंतु चौदह दिन से ज़्यादा नहीं रोक सकता। और अगर नहीं भेजता है तब तब भी लोकसभा मान लेगी कि धन विधेयक पारित तो हो गया है। 111 क्या कहता है? कहता है मान लीजिए लोकसभा से पारित होकर कोई विधेयक राज्यसभा को गया और दोनों सदनों से पारित होकर राष्ट्रपति के पास गया, तो राष्ट्रपति क्या करता है? या तो ऐसे विधेयक पर स्वीकृति देगा अर्थात अनुमति देगा, या ऐसे विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटाएगा कि भैया एक बार इसको देख लो, मेरे हिसाब से इसमें कुछ कमियाँ हैं, पुनर्विचार के लिए लौटाएगा, या ऐसे विधेयक को आरक्षित रख लेगा अर्थात अनुमति नहीं देगा। जैसे ही अनुमति नहीं देगा वैसे ही आरक्षित रख लेता है, मान लिया जाता है कि अब ये क्या हो गया, वीटो के प्रयोग में आ गया। पुनर्विचार के लिए लौटाता है। किसने कहा? चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 ने कहा। लेकिन अगर ये सदन, चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, पुनर्विचार करे या ना करे, वो दोबारा ऐसे ही लौटा दे, तब राष्ट्रपति हस्ताक्षर के लिए बाध्य है। राष्ट्रपति हस्ताक्षर के लिए बाध्य है। धन विधेयक है, पुनर्विचार के लिए लौटा ही नहीं सकता राष्ट्रपति, उसको करना ही करना है। ठीक है, तो अनुच्छेद 111 क्या कहता है? किसी बिल पर अपनी स्वीकृति रोक सकता है, आरक्षित कर सकता है, दे सकता है या पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। भारतीय संविधान के सत्तरवें संशोधन द्वारा राष्ट्रपति के चुनाव में जिन दो केंद्र शासित प्रदेशों को भाग लेने का अधिकार दिया गया है वे हैं दिल्ली और चंडीगढ़। दिल्ली तथा पुडुचेरी, दिल्ली दमन दीव, चंडीगढ़ तथा पुडुचेरी नहीं। सत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे केवल और केवल दिल्ली पुडुचेरी को अधिकार देता है। जम्मू और कश्मीर राज्य पुनर्गठन अधिनियम 2019 भले ही पारित हो गया और जम्मू जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेश बन गया, एक लद्दाख एक जम्मू कश्मीर। लद्दाख जिसमें विधानसभा नहीं पाई जाती, जम्मू कश्मीर जिसमें विधानसभा पाई जाती है। अभी भी ये 2019 के प्रावधान राष्ट्रपति के निर्वाचन में निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं हुए हैं। जैसे शामिल हो जाएँगे वैसे हम आपसे प्रक्रिया का जिक्र कर देंगे।
वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, क्योंकि संवैधानिक प्रमुख होता है, उसी के द्वारा भारत सरकार के सारे कार्य होते हैं, इसलिए वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता है। यह उक्ति निम्न में से किस पर लागू होता है? राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, भैया तुम्हारे वजह से हमारा काम चलता है, अगर तुम्हारा नाम ना हो तुम्हारा काम ना चले, तुम्हारा प्रयोग करके हम काम करते हैं क्योंकि तुम संवैधानिक प्रमुख हो, तुम राष्ट्राध्यक्ष प्रमुख हो। तो कौन है ये? बी है, भारत का राष्ट्रपति है। कौन है? बी है, भारत का राष्ट्रपति है। और वास्तविक आपको पता ही है प्रधानमंत्री। भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष निर्वाचन से चुना जाता है। एक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था है। कथन कारण है ये, कथन कह रहा है कि भैया भारत का राष्ट्रपति एक निर्वाचक या भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष निर्वाचित होता है। कारण है इसके लिए एक निर्वाचक मंडल बनाई जाती है जो संसद के दोनों सदनों और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को मिलाकर बनता है। अभी अभी हमने पढ़ा है, इस पे मुझे नहीं लगता कोई व्याख्या देने की मुझे जरूरत पड़ेगी। अभी अभी हमने पढ़ा है। ए और आर दोनों सही होंगे और सही व्याख्या भी होगी। निर्वाचित सदस्यों को मिलकर और मिलाकर बनता है, इसलिए भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष निर्वाचन से चुना जाता है। संघ की कार्यपालिकी शक्तियाँ भारत के राष्ट्रपति में निहित हैं, लेकिन तिरपन खंड एक कह रहा था कि संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियाँ भारत के राष्ट्रपति में निहित है, मगर वह इसका प्रयोग स्वयं नहीं कर सकता। किसके द्वारा करेगा? मंत्रिपरिषद के द्वारा करेगा। तो वो कहता है कि क्या कार्यपालिकी शक्तियाँ सरकार का व्यवसाय चलाती हैं? तो क्या आप बताइए, सरकार का व्यवसाय चलाती है क्या? सरकार का व्यवसाय चलाएँगी या भारत सरकार को प्रतिनिधित्व करवाती है? सरकार का व्यवसाय नहीं चलता, सरकार कोई व्यवसाय नहीं करता, ये भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करता है, जनता के लिए शासन करता है, जनता के हित का ध्यान रखता है। इसलिए ए सत्य है परंतु आर गलत है। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, एकल हस्तांतरणी मत प्रणाली द्वारा, आनुपातिक मत प्रणाली द्वारा, खुला बैलेट प्रणाली द्वारा, यानी खुले मतदान द्वारा। तो भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल चौवन है, पचपन राष्ट्रपति का तरीका बताता है, पचपन राष्ट्रपति का तरीका बताता है। कहता है ऐसा भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष चुना जाता है।
ऐसे भारत के राष्ट्रपति को चुनने के लिए एकल संक्रमणीय प्रणाली, single transfer vote, single transferable vote, जो कि आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली पर आधारित और ऐसा चुनाव गुप्त होता है, खुला नहीं। सबसे अच्छा आंसर हो जाएगा एकल, एकल हस्तांतरणीय मत प्रणाली। तो ये जो है क्या देखना है अभी, क्वेश्चन नंबर 16, इस पर जिक्र करें। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस एक संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया? हुआ ऐसा कि जब कभी भारत में संसद की बात की जाती तो कहा जाता भैया संसद लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनता है। यही कारण है कि जब कभी भारत में कोई विधेयक पारित होना होता है तो वो सबसे पहले दोनों सदन लोकसभा राज्यसभा द्वारा पारित होकर राष्ट्रपति के पास हस्ताक्षर के लिए आता है। अनुच्छेद 111, अनुच्छेद 111 कहता है राष्ट्रपति ऐसे विधेयक पर हस्ताक्षर के लिए बाध्य है। किसने बाध्यता दे दी? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 ने दे दी। अब आगे चलकर लोगों ने ये सोचा था कि मौन पद है, कोई बोलेगा नहीं, लेकिन आने वाले समय में कलाम जी जैसे लोग, राजेंद्र प्रसाद जी जैसे लोग हमारे यहाँ क्या करेंगे? हमारे यहाँ ये लोग, प्रणब मुखर्जी जैसे लोग हमारे यहाँ राष्ट्रपति का प्रतिनिधित्व करेंगे। तो भैया आप मूक बधिर की तरह नहीं रहेंगे। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा हमको एक क्षमता तो होनी चाहिए कि किसी चीज़ का हम विचार कर सकें। क्या ठीक है, चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 लाया गया और राष्ट्रपति महोदय से कहा गया कि आप पुनर्विचार के लिए लौटा सकते हैं। कितने समय में लौटाएँगे ये कोई अवधि तय नहीं थी, कितने समय बाद लौटाएँगे ये कोई अवधि तय नहीं थी, कितनी बार लौटाएँगे, क्या दिक्कत है, क्या समस्या है, ये आप पे निर्भर है। तो पुनर्विचार की जो एक इनको अधिकारिता मिली वो किसके द्वारा मिली? चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा मिली। तो ये याद रखिएगा, ये अभी हमने पढ़ाया था इसलिए हम इसको ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको इस पे ध्यान रखना होगा। राष्ट्रपति लोकसभा को कब भंग कर सकता है? भारत के प्रधान न्यायाधीश की अनुशंसा पर, लोकसभा की अनुशंसा पर, केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर, राज्यसभा की अनुशंसा पर। मतलब किसके द्वारा, किसके कहने पर, किसके परामर्श पर राष्ट्रपति लोकसभा को भंग करेगा? अनुच्छेद 85 कहता है।
कि भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर, भारत का राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा को उसके समय से पहले भंग कर सकता है। लोकसभा को उसको समय से पहले भंग कर सकता है, किंतु राज्यसभा को नहीं। क्यों? क्योंकि राज्यसभा एक स्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता। इसके सदस्य प्रतिवर्ष क्या होते हैं, जितने रिटायर्ड होते हैं उतने अपॉइंटमेंट होते हैं। क्लियर है? तो इसका मतलब ये क्या है, लोकसभा को भंग कर सकता है केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर। कथन देखिए, राष्ट्रपति संसद का भाग है, संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक बिना राष्ट्रपति के स्वीकृत के कानून नहीं बन सकता है। कथन और कारण बहुत ध्यान से पढ़िएगा, बहुत इजी है, अभी अभी हमने पढ़ाया है, अभी अभी हमने इसको आपको पढ़ाया है। चलिए, राष्ट्रपति संसद का भाग है। अनुच्छेद उन्यासी कहता है कि संघ का एक संसद होगा। अनुच्छेद उन्यासी कहता है संघ का एक संसद होगा जो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनेगा। जो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनेगा। उन्यासी ने कहा कि इसलिए चूंकि संसद तीन लोगों से मिलकर बनती है, लोकसभा से, राज्यसभा से, राष्ट्रपति से, इसलिए राष्ट्रपति संसद का भाग है, सही है। संसद के दोनों सदन, लोकसभा, राज्यसभा किसी विधेयक को पारित कर देते हैं तो वह राष्ट्रपति के पास भेज देते हैं और राष्ट्रपति 111 का प्रयोग करते हुए स्वीकृत देता है, तब जाके वह विधेयक कानून का स्वरूप लेता है। तो कथन कारण दोनों सही है, ए आर ए और आर दोनों सही है, आर ए का सही स्पष्टीकरण है, तो आंसर ए सही हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति डैश की अनुशंसा पर लोकसभा को भंग कर सकते हैं, अभी अभी हमने पढ़ा था। अनुच्छेद पचासी कई बातों को लेकर चलता है। अनुच्छेद पचासी कई बातों को लेकर चलता है कि अनुच्छेद पचासी कहता है कि राष्ट्रपति जिस स्थान पर चाहे, जब चाहे, किसी परिस्थिति में लोकसभा का सत्र बुला सकता है और प्रधानमंत्री की सलाह पर, यानी यहाँ पर मंत्रिपरिषद है, मंत्रिपरिषद का प्रमुख कौन होगा? तो आप कहते हैं मंत्रिपरिषद का प्रमुख प्रधानमंत्री होगा, उसी की सलाह पर क्या करेगा, लोकसभा को भंग करेगा। कौन अनुच्छेद कहता है? पचासी कहता है।
भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व की सूचना आवश्यक है? सात दिन, चौदह दिन, इक्कीस दिन, तीस दिन। कहा जाता है, सबसे पहले समझिएगा, भारत पर राष्ट्रपति के ऊपर चलाए जाने वाला महाभियोग की प्रक्रिया यूएसए के संविधान से लिया गया है। भले ही भारत में राष्ट्रपति का पद अमेरिका से ना लेकर ब्रिटिश संसद से लिया गया, ब्रिटिश सम्राट से लिया गया, किंतु भारत में राष्ट्रपति का पद पूर्ण रूप से ब्रिटिश सम्राट के पद से परिवर्तित दिखेगा। जहाँ पर ब्रिटिश सम्राट वंशानुगत है, वहीं पर भारत का राष्ट्रपति राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होता है। भारत का राष्ट्रपति का नामकरण, कार्य करने की शक्तियाँ और तरीके अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलते हैं। जब कभी भारत में महाभियोग शब्द आए तो केवल एकमात्र ये शब्द किसके लिए प्रयोग होता है? ये प्रयोग होता है राष्ट्रपति के लिए। कहाँ से लिया गया? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया। जब अनुच्छेद छप्पन हम पढ़ते हैं तो छप्पन कहता है कि भैया राष्ट्रपति का पद क्या होगा? राष्ट्रपति का पद पद ग्रहण की तारीख से अगले पाँच वर्ष तक होगा। पाँच वर्ष पूर्ण होने पर भी अपने पद पर तब तक बना रहेगा जब तक कि इसका उत्तराधिकारी आकर पद ग्रहण ना कर ले, पद ग्रहण ना कर ले। चलिए भैया, क्या मान लीजिए ये स्वेच्छा से चाहे तो कुछ नहीं है, क्या क्यों नहीं है? अगर ये चाहे तो स्वेच्छा से अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को दे दे, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को देकर, यानी दोनों एक दूसरे को देते हैं और अपने पद से मुक्त हो जाते हैं। कहे मान लीजिए कि कार्यकाल पूरा नहीं है, कार्यकाल पूर्ण हो गया या कार्यकाल पूरा नहीं है, क्वेश्चन समझिए, कार्यकाल पूरा नहीं है और उपराष्ट्रपति को ये त्याग पत्र भी नहीं दिए हैं और हम लोग किसी बात से इन पर नाराज हैं, तो कहे कुछ भी आप करिए, भ्रष्टाचार दुनिया भर लाइए, कुछ आधार नहीं होगा। महाभियोग भारत में राष्ट्रपति के ऊपर लाने का एकमात्र आधार ही है संविधान का अतिक्रमण। क्यों? क्योंकि यह संविधान का संरक्षक है, गार्जियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। जब ये गार्जियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान का संरक्षक है, तब तो कहे तब संविधान का अतिक्रमण एकमात्र आधार लेकर आप आइए और क्या करिए, चौदह दिन पूर्व सूचना दे दीजिए कि महोदय आपके विरुद्ध हम महाभियोग का प्रस्ताव ला रहे हैं। किसी भी सदन में लाइए, जरूरी नहीं कि लोकसभा हो, किसी भी सदन में लाइए, लेकिन जिस सदन में लाइए उस सदन के एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर उस प्रस्ताव पर ले लीजिए, फिर उस पर चर्चा कराइए। और अगर आपने एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर ले लिया, प्रस्ताव ला दिया, उस पर चर्चा करा दिया और दो तिहाई बहुमत से पारित कर दिया, तो आपके सदन से पारित हो गया, भेज दीजिए दूसरे सदन को। दूसरे सदन की पहली शर्त होगी कि वहां जांच बैठाएगा।
वहाँ जाँच बैठाएगा। क्यों? क्योंकि भैया ये अर्धन्यायिक प्रक्रिया होती है महाभियोग। तो जब वो जाँच बैठाएगा तब देखेगा क्या इन पर लगाया गया अतिक्रमण का आधार सही है या नहीं। अगर सही पाएगा तो वो भी उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करा देगा। जिस तिथि को जाँच करने के बाद दो तिहाई बहुमत से यहाँ भी प्रस्ताव पारित हो गया तो उसी तिथि से राष्ट्रपति का पद रिक्त मान लिया जाएगा। किसके द्वारा? महाभियोग द्वारा। भारत में अब तक ये प्रक्रिया नहीं पारित हुई। भारत में अब तक ये प्रक्रिया नहीं पारित हुई। भारत के राष्ट्रपति से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? कौन सा एक सही नहीं है? अब अनुच्छेद इक्कीस, क्वेश्चन इक्कीस देखिए और मुझे बताइए कि कौन सा एक आप सही नहीं मानेंगे। चलिए भाई, वह संसद का संगठक है, अनुच्छेद उन्यासी मैंने अभी बताया। लोकसभा, राज्यसभा, प्रेसिडेंट से मिलकर संसद बनता है, तो ये हम कर सकते हैं। वह सो दोनों सदनों में चर्चा में भाग लेता है। आज तक आपने देखा है क्या? आप बताइए, क्या आज तक आपने देखा है? आपने देखा ही नहीं होगा, हमने भी नहीं देखा, मुझे ये नहीं समझ में आया। वह प्रत्येक वर्ष दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करता है। अभी मैंने अनुच्छेद सत्तासी बताया था। भारत सरकार के कार्य क्या होंगे, पिछली सरकार की क्या नीतियां अच्छी थी, आपको आगामी कैसी नीतियां करनी होगी, संबोधित करने के लिए बुलाता है एड्रेसेस, ठीक है। वह किन्हीं परिस्थितियों में अध्यादेश लागू कर देता, अनुच्छेद 123 कर देता है। एकमात्र यही कार्य जो मुझे लगता है नहीं करता है, वह दोनों सदनों में चर्चा में भाग लेता है। वह किसी सदन में नहीं जाता, वो एक बार ही सदन में जाता है जब संबोधित करता है, एक बार सदन में जाता है जब संयुक्त अधिवेशन करवाता है, एक बार सदन में जाता है जब उसके खिलाफ महाभियोग हो और वो जाँच के लिए या तो खुद उपस्थित होगा या अपने प्रतिनिधि को भेजेगा। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियाँ हैं? मंत्रिपरिषद की नियुक्ति, विधेयक को आपत्तियों सहित वापस भेजना, विधेयक को रोक कर रखना, क्षमा प्रदान करना, संयुक्त अधिवेशन की अधिसूचना जारी करना, संसद को संदेश भेजना, न्यायाधीशों की नियुक्ति। पूछ रहा है स्वविवेकी, इसलिए क्वेश्चन को बहुत ध्यान से करेंगे। स्वविवेकी पूछ रहा है इसलिए क्वेश्चन को बहुत ध्यान से करेंगे। क्यों? क्योंकि ये पैटर्न ही बता देगा, ये पैटर्न ही बता देगा कि आप वास्तव में जिस क्वेश्चन की ओर जा रहे हैं ये क्वेश्चन कैसा है। ठीक है, चलिए भाई, मंत्रिपरिषद की नियुक्ति बिल्कुल नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री की सलाह पर जब ये बहुमत दल का नेता चुन लेता है तो प्रधानमंत्री बन जाता है। प्रधानमंत्री मंत्रियों की सूची बनाकर दे देता है, तब वह मंत्रिपरिषद की नियुक्ति करता है। इसलिए किसी आधार पर स्वविवेक यहाँ नहीं है। चलिए, विधेयक को आपत्तियों सहित वापस करना ये है। चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर इनके स्वविवेक पर है। भाई एक विधेयक पारित होकर आया तो उसको तो खुद सोचना है ना कि किस विधेयक को हम पुनर्विचार के लिए भेजें, यहाँ तो कोई सलाह नहीं देगा, इसलिए ये स्वविवेक होगा। ठीक, विधेयक को रोक कर रखना जेबी वीटो, विधेयक को रोक कर रखना जेबी वीटो इसका अधिकार है। क्षमा प्रदान करना अनुच्छेद बहत्तर मंत्री परिषद की सलाह है, ये अकेले नहीं कर सकते। संयुक्त अधिवेशन की अधिसूचना जारी करना, ये अधिसूचना जारी नहीं करते, ये सदन के अध्यक्ष का कार्य है। संसद को संदेश भेजना, ये इनका स्वविवेक नहीं, ये तो विधायी कार्य है, ये परंपरा है संवैधानिक, ये करना पड़ेगा। बचा क्या? न्यायाधीशों की नियुक्ति ये भी नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के इसमें भी राष्ट्रपति क्या करता है, कोलेजियम की राय लेकर तब नियुक्ति करता है। हाई कोर्ट में भी क्या करता है, राज्यपाल के राय से नियुक्ति कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट का परामर्श भी शामिल है। संदेश भेजना, कब भेजना है कब नहीं भेजना है, संसद को संदेश कब भेजना है कब नहीं भेजना है, ये कौन सा कार्य है? ये राष्ट्रपति की स्वविवेकी है, विधायी कार्य है लेकिन स्वविवेकी है। वो कहता है कि ये तो उसके ऊपर डिपेंड है, जैसे मान लीजिए आप राष्ट्रपति हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कब संसद को संदेश भेजें कि भैया मंत्रिपरिषद के कार्यों की सूचना हमें दीजिए। कौन देगा? अठहत्तर के माध्यम से प्रधानमंत्री देगा। मैं उनको संदेश भिजवा रहा हूँ, वो आए और बताएँ इस विषय पर क्या-क्या कार्य है। ये स्वविवेक है। तो कौन-कौन से हैं? दो, तीन और छह। संविधान के अनुसार इनमें से राष्ट्रपति की विधायी शक्ति कौन सी है? संसद का सत्र आहूत करना कार्यपालिकी, संसद का सत्रावसान करना कार्यपालिकी, संसद की बैठक स्थगित करना कार्यपालिकी। विधायी प्रक्रिया के माध्यम से कार्यपालिकी शक्ति का प्रयोग कर रहा है। लेकिन जब ये अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद 123, तो इसकी शर्त ही होती है। बिल्कुल इसको ध्यान में बैठा लीजिए कि जब ये अनुच्छेद 123 का प्रयोग करता है तब ये क्या करता है, ये सारी शक्तियाँ अनुच्छेद 85 कार्यपालिकी है। कौन सी? सत्राहुत करना, सत्रावसान करना, ये कार्यपालिकी में समाहित है, कार्यपालिकी में समाहित है, किसी भी समय सदन को बुला लेगा। अब अलग चीज है सत्रावसान करना, ये स्थगन की अगर बात करें, हाँ पचासी में क्या कहा गया? पचासी में दो बातें थी, अब और क्लियर कर लीजिए। पचासी में कहा गया कि राष्ट्रपति के पास अधिकार है कि वह लोकसभा का अपने तरीके से संसद का सत्र आहूत कर सकता है, सत्रावसान कर सकता है, बैठक स्थगित कर सकता है। स्थगित करेगा लेकिन स्थगन का आधार अधिकार अनुच्छेद 100 लोकसभा स्पीकर को घोषित कर देगा, वो स्थगित कर देगा, वो स्थगित कर देगा। चलिए, अध्यादेश जारी करना जब संसद के दोनों सदन सत्र में ना हो, पहली शर्त, अथवा कोई एक सदन सत्र में ना हो। जब संसद के दोनों सदन सत्र में ना हो, कोई एक सदन सत्र में ना हो और राष्ट्रपति को आभास हो जाए कि कोई विषम परिस्थिति बन गई है, त्वरित निर्णय लेना आवश्यक है, विधि बनाना आवश्यक है, उस समय राष्ट्रपति जो आदेश दे देता है वो ऑर्डिनेंस होता है, अध्यादेश, और वो छह माह तक प्रभावी रहता है। छह माह तक प्रभावी रहता है जब तक सदन आ ना जाए। जब सदन आ जाता है, सदन को लगता है अरे वाह, ये अध्यादेश तो अच्छा है, जैसे तीन तलाक, तीन तलाक का मामला याद करिए, ये अध्यादेश अच्छा है, क्या करें, इसी को लागू रखे तो दोनों सदन पारित करा के राष्ट्रपति को भेज देते हैं, वो कानून का स्वरूप ले लेता है। अध्यादेश को वही अधिकार, वही शक्तियां होती हैं जैसे दोनों सदनों से पारित कोई विधेयक होता है। <clears throat> भले ही छह माह तक प्रभावी है, छह माह से ज्यादा छह सप्ताह और प्रभावी है, यानी साढ़े सात माह। लेकिन इतना याद रखिएगा कि जब छह माह से ज़्यादा प्रभावित है, साढ़े सात माह तक प्रभावित है, तो इसको बाद में कानून बनाया जा सकता है। दोनों सदन सत्र में ना हो अथवा एक सदन सत्र में हो, ये कहा क्यों जाता है? क्योंकि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति दोनों सदन से पारित विधेयक ही कानून बनता है, इसलिए दोनों सदन का सत्र में होना आवश्यक है। तब जब दोनों सदन सत्र में होंगी तब अध्यादेश लागू नहीं होगा, जब कोई एक होगा तब भी लागू होगा, दोनों नहीं होंगे तब तो जरूर लागू होगा। तो ये क्या है? ये राष्ट्रपति की विधायी शक्ति है। ये आपके लिए भाग पांच तक के वो क्वेश्चन हैं जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में मिलेंगे। क्वेश्चन ऐसे ही होंगे, जितने जितने स्वरूप बदल सकते थे हमने वो कोशिश की आपके सामने देने की। अब आप इसको जरूर देखिएगा कि इस पे क्वेश्चन के पैटर्न कैसे बनते हैं, इन सबको याद रखिएगा और इस होली पे अपनी सफलता की होली और उसके रंगों को लेकर चलिएगा, ताकि आने वाली होली आपकी सफलता की होली के साथ, आपके सफलता के रंगों के साथ और हर्ष और उत्साहित हो। Thank you so much, thank you.